लोकसभा चुनावों से पहले EVM का मुद्दा फिर से जोर पकड़ रहा है। एनसीपी प्रमुख Sharad Pawar के घर विपक्षी नेताओं की बैठक EVM की विश्वसनीयता पर हुई। हालाँकि टीएमसी ने इस बैठक से दूरी बनाई। इससे पहले कई राजनीतिक पार्टियाँ EVM पर सवाल उठा चुकी हैं। तो क्या कुछ खास रहा इस बैठक में, रिपोर्ट के जरिए देखिए।
अगले साल देश में लोकसभा चुनाव होने हैं, जिसे लेकर विपक्षी दल एक मंच पर आने में जुटे हैं। दिल्ली में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख Sharad Pawar के आवास पर EVM को लेकर विपक्षी दलों की बैठक हुई। हालाँकि टीएमसी चीफ mamata banerjee इस बैठक से दूर रही। वहीं समाजवादी पार्टी से राज्यसभा सांसद और मशहूर वकील Kapil Sibal ने कहा कि EVM को लेकर विपक्ष के सभी राजनीतिक दल चुनाव आयोग के पास जाएँगे और बात करेंगे। उन्होंने आगे कहा कि चुनाव आयोग अगर EVM को लेकर सही से जवाब नहीं देता है तो हम सब राजनीतिक दल आगे क्या करना है सोचेंगे। हम लोग चुनाव आयोग के पास जाएँगे और EVM को लेकर चुनाव आयोग से बात करेंगे। हमारे देश में EVM का इस्तेमाल क्यों हो रहा है, बाकी देश में तो EVM का प्रयोग नहीं हो रहा है। Sharad Pawar के घर पर हुई इस बैठक में एनसीपी चीफ के अलावा एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल, समाजवादी पार्टी से रामगोपाल यादव और Kapil Sibal, कांग्रेस से Digvijaya Singh जैसे बड़े नेता शामिल हुए। Digvijaya Singh ने कहा, पहले चुनाव आयोग कहता था कि EVM एक स्टैंड अलोन मशीन है, लेकिन अब वो मानते हैं कि ये एक स्टैंड अलोन मशीन नहीं है, क्योंकि उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह इंटरनेट के माध्यम से लोड किया जाता है। पहले कहा गया कि इसमें वन टाइम प्रोग्राम करने वाली चिप है, लेकिन अब पता चला है कि इसमें कई प्रोग्रामेबल चिप है। ये चिप कहाँ से खरीदी जा रही है और इनमें सोर्स कोड कौन डालता है? आम धारणा है कि कोई भी मशीन पूरी दुनिया में ऐसी नहीं है जिसे हैक ना किया जा सके, तो क्या जिनके पास सोर्स कोड है वो इसे हैक नहीं कर सकते? Sharad Pawar ने भी इस बैठक में EVM को लेकर कई सवाल उठाए। अब सभी विपक्षी दल EVM पर अपने सवालों को लेकर जल्द चुनाव आयोग से मिलेंगे और उसके बाद आगे की रणनीति पर चर्चा करेंगे। EVM पर विपक्षी एकजुटता bjp के लिए नई मुसीबत का संकेत दे रही है। db live ki report.